तो दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूं कि डेमो टीचिंग एक्चुल में करते कैसे हैं है ना तो आज मैं आपको एक लाइव इजामपल देने वाला हूं कि डेमो के टीचिंग में किस तरीके से हम बच्चों को समझाते हैं कौन से बच्चों को जो आपके प्राइमरी की लेवल पर जो आपके बच्चे होते हैं first to fifth class के 거죠 होते हूं ठीक है अब आपको एक concept समझाना है किसका डेजन का में गारेजन को मादिंड कि उसके लावा kg क्या है and meter को में टीक का में जाइन इसके यह आपको बच्चों को समझाने तो आप किस तरीके से बच्चों को समझाएंगे तो देखेगा एक तो तरीका यह है जो कि आप सब करते हैं क्या कि बाई गिंती में गिंलो जासे बारा लाइन ने बना देगा हूं तो वहीं ये 12 लाइन हैं मतलब कि गिन्ती में जब से संख्या में आपको गिन्ने में 12 आ जाए तो समझे लीजेगा एक दल जन हो गए ठीक है ऐसे किलोग्राम की वजन है ये एक किलो है ना 1 किलो वजन कितना होता है 1000 गिराम ठीक है तो ये एक तो तरीके ये होते हैं कि interviewer आपको अच्छे marks दे दे और आपको select कर दे तो भी ये तरीके तो हर किसी के पास है है ना हर एक इंसान जो भी जा रहा हो गया वहाँ पर चुप थोड़ी रहेगा वो भी कुछ तो बोलेगा इनको explain तो भी कर सकता है तो आप लोगों को करना क्या है बाकियों से हटके क्य क्या करना है वो मैं आप लोगों को समझा देता हूं देखेगा उनको सबसे पहली चीज मैं आपको tips के रूप में अगर बताओं तो उनको एक story telling की तरह से समझाना है ठीक है तो बच्चों आप लोगों यह तो देखा होगा मोगली है ना जिसके गाना था जंगल जंगल बा तो जब आप इस तरीके से थोड़ा सा उनको साथ communicate करते हैं तो यह चीजे क्या है हर एक बच्चा देखता है तो सब क्या है एक तरह से इंट्रेश्ट डैवलप हो रहा है ठीक है जब आप लोगों के साथ इन्वोल हो रहा है जब आप एक लाइन भी गाते हैं तो वह क्या ह चीज को किस से क्या कर रहा है connect कर रहा है तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि अब क्या है मोगली है तो वह सब क्या कर रहे है पिकनिक पर गए है मोगली है तो जंगल में क्या है उसमें एक तो मोगली है जो एक क्या है बच्चा है मोगली ठीक है मोगली अगर मैं इस तरी सी प्लिके से अगर जंगों में बात करो तो मैं मंकी भी रहेगा ऐणा बंदर भी रहेगा डोग भी रहीगा कैट भी रहे मतलब कि बहुत सारी जानवर हैं सारी ही जनवर कहां रहते हैं जंग सु स्दी आना बच्छों आपको आपने देखा बनाते हैं तो आप क्या चाहते हैं इस पिकनिक में अगर आपके पिकनिक में बंदर सामिल हो रहा है तो वो क्या खाता है वो क्या खाता है बनाना खाता है तो उसके लिए हमें क्या करना है बनाना लेने जाना है क्या करना है केले लेने जाना है तो आप लोग गए केले लिए ठीक है आप लोग गए दुकान पर तो वहां से आपने क्या करें केले लिए किस के लिए मंकी के लिए तो जब आपने केले लिए तो आपने बोला कि जा के बहिं कि मुझे क्या करो केले देगा तों अगर आप नोर्मल इसे कि वह यह इतने सारे क्यों दे रहा है है ना तो आपने क्या किया आपने देखा कि भई बहुत सारे Member है तो ये एक दर्जन 12 के लिए काफ़ी हों में तो आप लोगों को वहां से एक चीज समझ आई कि उसने मुझे क्या करा दर्जन में केले दिये है ना उसने मुझे क्या हुआ दर्जन का concept समझ आया कि एक दर्जन में कितने होते हैं 12 के लिया होते हैं ठीक है उसके बाद अगर आप वहाँ पर हैं तो वहाँ पर आपको क्या है भी सेव भी खाएंगे तो आप क्या गए उसी वहीं पर देखा आपने कि भी सेव भी देदो आपने क्या बोला कि समझ आगे कि एक दर्जन एक दर्जन में आते हैं तो आपने बोला कि एक दर्जन सेव देदो तो उसने बोला कि एपल जो है वो क्या है दर्जन में नहीं आते हैं वो आते हैं किसमें किलो में आते हैं और किलो कितना होता है वही वन केजी होता है आपका 1000 गिराम ठीक है तो तो अपकर कुसमें समझ आए कि आपल कि अब अप उसके बाद गये किसके लिए दूध है? क्या है यह क्या पीते हैं इनके लिए क्या है हमें मिल्क लाना है ठीक है पार्टी करने पिकनिक करने तो सब के लिए खाना होना चाहिए न तो इनके लिए क्या लाना हमें मिल्क लाना है दूद लाना है तो दूद लाने के लिए तो यहां से आप लोगों को एक बास समझाई कि यह लिटर में आता है उसने एक लीटर दूद ले लिया वहाँ पर किसके लिए लिया सकते हैं अब किनिक मना रहे हैं तो यह भी तो आप की हिस्सा है ना सब के लिए कुछ दाना है ने तो इनके लिए MIlk ले लिए नाफोश महलें का कीडिय दाना एक ऐप कुमलिन के क्लिव को अ घ्री तॉ सब अब कुछ देख लिया तो यह मोगली इंसान ही तो है एक बच्चा है इंसान ही तो है यह अपना मोगली तो अब अपना मोगली क्या पार्टी में जाते हैं तो उनके लिए कपड़े लेने गए तो उन्हों ने बोला किया क्या है हमारा क्या से आएगा मीटर में आएगा इसके यहां पर भी जो प्लोग क्लोच क्लोट है है ज motherf蛋 है समझा अगर केले की की बात करता हूं तो वोẫn कि द्रजन कितना होता है आएग के और में सेव लेता हूं तो वो हमारे किस में आते हैं, किलो ग्राम में आते हैं, और किलो ग्राम कितना होता है, 1000 ग्राम is here to 1 किलो ग्राम, उसके बाद अगर हम डोग और केट के लिए हम क्या करने हैं, मिल्क लेने गए, तो जब हमने मिल्क लिया तो हमने सीखा क्या, कि मिल्क आता है, हमारा दूद आ चैंगे कि यह इतना है यह वह उतना है तो बच्चा क्या हो जाएगा बच्चा सीखता भी नहीं ठीक से जब तक आप उसका इंट्रेस्ट डैवलप नहीं करोगे जब तक वह आपके साथ इंगेजमेंट नहीं होगी उसकी तो नहीं सीखेगा तो आप इस तरीके से स्टॉरी तरहीं तरहीं सबसेपहले आपने श्टोडी टैलिंग करी उसके बाहरा आपने बच्छों को मारकर वगयरा से यह पैंसिल करके बता दी कि आधा बारा हो गई आप एक बात सीच देखो ये एक बात समझने वाली है आप क्या समझाना था डर्जन का किलोग्राम का मीटर का लीटर का कॉंसेट ठीक है इस चारों कॉंसेट्ट तो हमने कि ये करे करे इसके अलावा और और बच्चों आप क्या सीख पाए उसके अलावा वही आपकी इवेस चौनर भी सब्सक्राइब करें, तो मिलते हैं दोस्तों ने फीडियो में उमेद आप लोगोपा glow के वीडियो पैसंद आई होगी सबस्क्राइब करें करें पुर जितने भी दोस्त है ना जितने भी इंट्रेव्यू देना है या फिर जो भी टेचिंग कर रहे हैं प्राइविट भी कर रहे हैं तो उनके साथ वीडियो को शेयर करें ठीक है ताकि वह भी अच्छे सीख पाए और हमारे आने वाले फ्यूचर जो है बच्चे ही तो हमार झाले झाले बच्चे ही तो हमारे शोस्त है लाले दो हमारे फिर झाले है तो है।